नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ इश्तियाक अहमद और आप देख रहे हैं Aaryaa News. स्वागत है आपका उत्तर प्रदेश के खास बुलेटिन में। बहराइच में पुलिसकर्मियों की गुंडागर्दी से आहत तमाम रोडवेज बस कर्मियों ने आज सुबह से चक्का जाम कर दिया और रोडवेज कर्मियों का आरोप है कि बस चालक को देर रात को इस पुलिसकर्मी जबरदस्ती बस से उतार कर ले गए और उसे बुरी तरह मारा पीटा। और वहीं रोडवेज कर्मियों की ये मांग है कि पुलिस प्रशासन के अधिकारी सामने आमने सामने बैठकर बात करें कि आखिर किस वजह से बस ड्राइवर को थाने में बैठाया गया और उसे मारा पीटा गया। और वहीं बताया जा रहा है कि रोडवेज बस से उतरते समय महिला सिपाही को मामूली खरोच आ जाने के बाद महिला सिपाही आक्रोशित हो गई और अपने साथी पुलिसकर्मियों को बुलाकर उसने बस ड्राइवर को जबरन थाने उठा ले गई, जहां पर बस ड्राइवर को पीटना शुरू कर दिया। और बस ड्राइवर के साथ हुए इस बर्ताव को लेकर रोडवेज कर्मी बेहद आक्रोशित है और उनकी मांग है कि बस ड्राइवर को जबरन उतारकर पीटने वाली महिला पुलिसकर्मी के खिलाफ जब तक कार्रवाई नहीं होती तब तक चक्का जाम रहेगा।
ड्राइवर रात में गाड़ी लेके आ रहा था और इसके बाद केडिया हॉस्पिटल के पास कुछ पैसेंजरों ने गाड़ी को रुकवाया। ड्राइवर ने गाड़ी रोक दिया। इसके बाद जो पैसेंजर उतरे, उसमें एक महिला कांस्टेबल भी थी, वो उतर रही थी और उनको कहीं जो खिड़की से खरोच उनको लग गया हाथ में।
मामला ये हुआ था कि ये महिला सिपाही खड़ी थी गेट पे, अब गाड़ी चल दी, अपने आप उतर ली, उतर ली, उसमें चोट लग गया इनको, फिर चोट लग गया, फिर पुलिस वाले को फोन करके हमको बुला ले गए और वहाँ बहुत मारे।
यूपी के श्रावस्ती जिले में भीषण सड़क हादसा हुआ है और जायरीनों से सवार एक टेम्पो अनियंत्रण होकर ट्रक से भिड़ गया और टक्कर इतनी भीषण थी कि इसमें चार महिलाओं समेत पांच लोगों की मौत हो गई। हादसे में तीन लोग गंभीर रूप से घायल भी हुए और हादसे के बाद घायलों को इलाज के लिए अस्पताल ले जाया गया। और वहीं बताया गया कि टेम्पो बहराइच से बलरामपुर के उतरौला जा रहा था और मौके पर पहुंची पुलिस ने ग्रामीणों के साथ मिलकर टेम्पो से घायलों को बाहर निकाला और घायलों को जिला अस्पताल भेजा गया। और वहीं सभी हालत घायलों की हालत नाजुक बताई जा रही और रोंगटे खड़े कर देने वाला ये हादसा थाना इकोना के मोहल्ला तिलकपुर के पास नेशनल हाईवे 730 पर हुआ और टेम्पो सवार जायरीन सैयद सालार मसूद गाजी की दरगाह पर जियारत करने के लिए गए थे और सभी लोग वापस अपने घर बलरामपुर के उतरौला जा रहे थे। तभी इकोना की तरफ से तेज रफ्तार में आ रहे ट्रैक्टर से टेम्पो की भिड़ंत हो गई और आसपास के ग्रामीणों और पुलिस ने रेस्क्यू कर घायलों को बाहर निकाला और जिला अस्पताल भेजा। और वहीं पुलिस ने मृतकों के शव को अपने कब्जे में ले लिया। और वहीं एसपी अरविंद कुमार मौर्य ने बताया कि दो लोगों की हालत अभी भी नाजुक बनी हुई है और मौके पर भारी संख्या में पुलिस बल और पुलिस अधीक्षक अरविंद कुमार मौर्य एसडीएम मौजूद भी थे।
गाजियाबाद में मुरादनगर के पास पुलिस ने हथियार बनाने की फैक्ट्री का भंडाफोड़ किया है। पुलिस ने मौके से पिस्तल बनाते हुए तीन लोगों समेत पाँच को गिरफ्तार किया और इनमें एक महिला भी शामिल है। और वहीं बताया जा रहा है कि महिला का पति इस फैक्ट्री को चलाता था, हालाँकि वो अभी फरार चल रहा है। पुलिस के मुताबिक मुरादनगर के आगे के गाँव में पड़ोसियों ने नज़दीक के घर में रात में आवाज़ आने की शिकायत की थी और इसके बाद जब पुलिस पहुँची तो उस घर में कुछ नज़र नहीं आया, तो ऐसे में पुलिस को लगा कि उन्हें गलत जानकारी मिली है। लेकिन जब पुलिस ने घर में छानबीन की तो उसे एक दरवाजे के पीछे दूसरा दरवाजा मिला और पुलिस जब उस दूसरे दरवाजे से अंदर घुसी तो उसे तहखाने के अंदर घुसने का रास्ता नजर आया और इसमें उतरने के लिए सरियों से जुगाड़ बनाई गई थी। और जब पुलिस सुरंग में अंदर घुसी तो उसे एक पतली सी सुरंग दिखी। जब पुलिस और अंदर गई तो उसमें एक कमरा दिखा और यहाँ तीन लोग बैठकर हथियार बना रहे थे। और पुलिस ने मामले में पाँच लोगों मोहम्मद मुस्तफ़ा आलम, कैसी आलम, सलमान और असगरी को गिरफ्तार किया। और पुलिस के मुताबिक महिला का पति जमरुद्दीन इस फैक्ट्री को चला रहा था, लेकिन पुलिस की सूचना पाकर वो भाग गया। और पुलिस ने बताया कि आरोपी पिस्तल बनाकर दिल्ली एनसीआर के गैंगस्टर को बेचता था। असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिम आगामी 7 सितंबर से यूपी में तीन दिवसीय वंचित शोषित सम्मेलन कार्यक्रम करने जा रही है और शुरुआत अयोध्या के रुदौली से होगा, जहां पर ओवैसी 7 तारीख को रुदौली पहुंचेंगे और वहां शोषित वंचित समाज को संबोधित करेंगे। ओवैसी द्वारा 7 सितंबर को अयोध्या से वंचित शोषित सम्मेलन किए जाने पर बीजेपी सांसद और केंद्रीय शहरी विकास राज्य मंत्री कौशल किशोर ने कहा कि अच्छी बात है, ओवैसी अयोध्या से सम्मेलन शुरू करें और वो राम मंदिर जाकर भगवान राम का दर्शन भी कर ले तो अच्छी बात रहेगी। और वहीं एआईएमआईएम के राष्ट्रीय अध्यक्ष असरुद्दीन असदुद्दीन ओवैसी के अयोध्या में प्रस्तावित 7 सितंबर को शोषित वंचित समाज सम्मेलन से पहले विरोध के स्वर मुखर होने लगे हैं। सम्मेलन के प्रचार प्रसार के लिए चस्पा किए गए पोस्टर में अयोध्या जिले की जगह फैजाबाद लिखा गया, जिसे लेकर अयोध्या के संतों ने तीखी प्रतिक्रिया दी और इसे अयोध्या वासियों का अपमान माना है। और संतों ने जिला प्रशासन से अनुरोध किया है कि पोस्टर से फैजाबाद हटाकर अयोध्या लिखवाया जाए, नहीं तो संत समाज सम्मेलन का विरोध करेगा। और वहीं अब मुस्लिम समाज की तरफ से भी शोषित वंचित समाज सम्मेलन का विरोध शुरू हो गया है। कभी बाबरी पक्ष के मुख्य पक्षकार रहे इकबाल अंसारी ने मुख्य होकर असदुद्दीन ओवैसी के अयोध्या दौरे का विरोध किया। इकबाल अंसारी ने भारत के मुसलमानों से अपील की है कि वो ओवैसी के भड़कावे में न आए और पूर्व बाबरी पक्षकार रहे इकबाल अंसारी ने कहा कि जितने भी नेता हैं सभी लोग अयोध्या से 2022 के चुनाव का बिगुल फूंक रहे और असदुद्दीन ओवैसी भी अयोध्या आ रहे हैं। इकबाल अंसारी ने आगे कहा कि अयोध्या में ओवैसी की जरूरत नहीं है, मुस्लिमों पर राजनीति करना नेताओं की सोच है, ये लोग मुसलमानों को लेकर राजनीति करते रहते हैं। और उन्होंने मुस्लिम समाज के लोगों से अपील करते हुए कहा कि ओवैसी साहब से लोग होशियार रहे, उनका काम प्रदेश में राजनीति कर मुसलमानों को धोखा देना है। उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य की डिग्री विवाद में आज अहम फैसला आने वाला है और वहीं प्रयागराज की जिला अदालत डिग्री को लेकर छिड़े विवाद के मामले में अपना अहम फैसला सुना सकती है। और वहीं आपको बता दें कि अदालत ने कथित फर्जी डिग्री के आधार पर पेट्रोल पंप की डीलरशिप लेने और चुनावों के नामांकन के समय कथित झूठा हल्फनामा दाखिल करने के आरोपों की जांच के आदेश दिए थे और केशव प्रसाद मौर्य पर फर्जी डिग्री की जानकारी देने का आरोप बीजेपी के नेता ने ही लगाया है। और वहीं बीजेपी नेता दिवाकर त्रिपाठी ने केशव मौर्य पर चुनावी हल्फनामे में अलग-अलग डिग्रियों का जिक्र कर गलत जानकारी देने का आरोप लगाया और उन्होंने पुलिस में केस दर्ज किए जाने की मांग की थी और पुलिस द्वारा एफआईआर दर्ज नहीं किए जाने पर बीजेपी नेता ने अदालत का दरवाजा खटखटाया था और मामले की सुनवाई प्रयागराज की एसडीएम कोर्ट में हुई थी और कोर्ट ने सुनवाई पूरी होने के बाद चार दिन पहले अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था और कोर्ट ने फैसला सुनाने के लिए चार सितंबर की तारीख तय की थी और अदालत उम्मीद थी कि दोपहर तक आने की थी, लेकिन अदालत को यह तय करना है कि कथित फर्जी डिग्री मामले में पुलिस को एफआईआर दर्ज किए जाने के आदेश दिए या जाए या नहीं। और वहीं यूपी के फिरोजाबाद में वायरल फीवर और डेंगू की वजह से हालत बिगड़ते जा रहे हैं और कई इलाकों में लोग अपने घरों में आसपास के झोला छाप डॉक्टरों की सलाह पर ही घर में इलाज कर रहे हैं। बड़ी संख्या में लोगों को अस्पताल में जगह नहीं मिल पा रही और झलकारी नगर इलाके में कई परिवार ऐसे हैं जो अपने घरों में ही इस वक्त बच्चों का इलाज कर रहे हैं। और बुखार की वजह से इस समय पश्चिमी उत्तर प्रदेश के कई जिलों में लोगों की मौत हुई है। और वहीं फिरोजाबाद में मरीज इतनी तेजी से बढ़ रहे हैं कि 100 बेड के अस्पताल वाले मेडिकल कॉलेज में 325 से ज़्यादा लोग एडमिट हैं और ज़्यादातर प्राइवेट अस्पताल भी फुल हैं। और वहीं केंद्र सरकार की ओर से भी टीम भेजी गई है और इस मेडिकल टीम ने शुक्रवार को स्थानीय अधिकारियों के साथ बैठक की है।
और वहीं जहरीली शराब से सत्रह मौतों के बाद आगरा रेंज आईजी नवीन अरोड़ा ने कई सारे सख्त कदम उठाए, जिससे जहरीली शराब बेचने वाले माफिया को लोगों की जिंदगी से खिलवाड़ करने से रोका जा सके। और इसी क्रम में आईजी रेंज आगरा नवीन अरोड़ा ने चारों जिलों की पुलिस को इन शराब माफियाओं पर कार्रवाई के लिए एक ब्लूप्रिंट तैयार कर तमाम दिशा निर्देश जारी किए हैं, जिसके पायलट प्रोजेक्ट की शुरुआत आगरा से की है और इसमें एसपी पूर्वी को नोडल अधिकारी बनाया गया और निर्देशों के क्रम में शराब तस्करी से जुड़े लोगों का बीते कई सालों का डाटा खंगाला जा रहा है। और वहीं साथ ही ये जानकारी भी की जा रही है कि ठेकों के अनुज्ञापी और सेल्समैन की पिछले सालों में आमदनी कितनी गुना बढ़ी और साथ ही उनकी चल और अचल संपत्ति की भी जाँच जारी है, जो उन्होंने शराब में मिलावट करके काली कमाई की है और रेंज में शराब माफियाओं पर किस तरह से प्रभावी कार्रवाई हो, इसकी शुरुआत आगरा से की गई है। और इसमें 10 साल पुराने मुकदमों को खंगाला जा रहा है और अब तक आगरा में शराब माफियाओं पर क्या कार्रवाई हुई है, कितने तस्कर गिरफ्तार हुए हैं और कितने लोग अभी भी फरार चल रहे हैं, इस पर भी पूरी समीक्षा की जा रही है। यूपी के गोरखपुर जिले में बाढ़ ने तबाही मचा रखी है। बाढ़ का पानी लोगों के घरों में घुस चुका है। घरों में कमर के ऊपर तक पानी भरा हुआ, जहां सड़कें थी वहां अब तालाब नजर आ रहे हैं और वहीं गांव में लोग अपने मवेशियों के साथ सुरक्षित ठिकाना ढूंढ रहे और कई जगहों पर बांध में रिसाव हो रहा है। जिंदगी की जद्दोजहद के बीच लोग अपना और परिवार का पेट पालने के लिए गांव और घर छोड़कर पलायन कर रहे हैं और इसी बीच जिंदगी जीने का हौसला देती एक बच्ची की तस्वीर वायरल हो रही है। दरअसल बच्ची स्कूल ड्रेस में तैयार होकर अकेले नाव चलाकर स्कूल जा रही है और उफनाती राप्ती नदी में बाढ़ के बीच अकेले नाव चलाकर स्कूल जा रही है बच्ची हिम्मत की मिसाल है। बैग के साथ नाव से जा रही बच्ची के हौसले के देखकर कुछ देर के लिए ही सही बाढ़ की मुसीबतों में घिरे लोग अपने परेशानियों को तो भूल ही जाएंगे। जब स्कूलों को एक सितंबर से खोलने का आदेश हुआ तो लोगों के समझ में नहीं आया कि वो इन परेशानियों और मुसीबतों के बीच बच्चों को कैसे स्कूल भेजेंगे। लेकिन दक्षिणी बहरामपुर में बाढ़ से उफनाती राप्ती नदी में नाव चलाकर अकेले स्कूल जाती बच्ची के जज्बे ने लोगों का दिल जीत लिया। यूपी के गाजियाबाद जिले में इन दिनों एक सिरफिरे का खौफ है और सिरफिरा शख्स आए दिन महिलाओं को अपना निशाना बना रहा है और आरोपी शख्स महिलाओं पर चाकू से हमला कर रहा है और बीते 24 घंटे में महिलाओं पर हमले की दो घटनाएं सामने आ चुकी हैं।
और इन हमलों के बाद इलाके में दहशत का माहौल है। पुलिस भी आरोपी की तलाश कर रही है और दिल दहला देने वाली ये घटनाएँ लिंक रोड थाना इलाके के महाराजपुर की है। और वहीं बताया जा रहा है कि एक सिरफिरा महिलाओं के मुंह पर चाकू से हमला कर रहा है और अब तक ये शख्स दो महिलाओं को अपना शिकार बना चुका है। और महिला पर ताजा हमला के मामला महाराजपुर का है और बदमाश ने एक युवती के चेहरे पर चाकू से वार कर दिया और पीड़िता का नाम हसमुना खातून बताया जा रहा है। और हसमुना खातून ने बताया कि वारदात करीब पाँच बजे की, जब वो घर का दरवाजा खोलकर अकेले सो रही थी। खातून ने बताया कि अचानक किसी ने मुंह पर चाकू मारा और फरार हो गया। और पीड़िता के मुताबिक आरोपी की उम्र लगभग 16 साल है और उसने सफ़ेद शर्ट पहन रखी थी और पीड़िता मदद के लिए चिल्लाए। आसपास के लोग उसे इलाज के लिए अस्पताल ले गए। और वहीं बता दें कि महाराजपुर में इस तरह की एक दूसरी घटना है। कल भी महिला के सिर पर वार किया गया था, चाकू महिला के सिर में घुसा दिया गया था। अब दूसरी इस तरह की घटना से दहशत का माहौल है। SP city second Gyanendra Kumar Singh ने बताया कि आरोपी की तलाश जारी है और जल्द से जल्द पकड़ लिया जाएगा। यूपी के बाराबंकी जिले में भीषण सड़क हादसा हुआ और हादसे में एक महिला की मौत हो गई जबकि कई घायल हो गए। बीती रात वैगनार कार और रोडवेज बस की जबरदस्त टक्कर हो गई और कार सवार लोग गोंडा से लखनऊ जा रहे थे और टक्कर इतनी जबरदस्त थी कि इसमें कार सवार दो बच्चों समेत छह लोगों को गंभीर चोट आई और इसके अलावा एक महिला की मौत हो गई। हादसे की खबर मिलते ही हाईवे एम्बुलेंस को बुलाया गया और एम्बुलेंस की मदद से सभी घायलों को जिला अस्पताल ले जाया गया और घायलों की गंभीर हालत को देखते हुए उन्हें लखनऊ ट्रामा सेंटर रेफर कर दिया गया। और यह हादसा थाना मसौली के अंतर्गत शहाबपुर टोल प्लाजा के नज़दीक हुआ है और हादसे में छः महीने का दिवांश सुरक्षित बताया जा रहा है। और वहीं सड़क से गुजर रहे एक परिवार ने घायलों की मदद की। यह परिवार भी लखनऊ से गोंडा जा रहा था। परिवार की महिलाएं घायल बच्चों को गोद में लेकर अस्पताल पहुंची। और वहीं उत्तर प्रदेश में कोरोना संक्रमण के मामलों में लगातार कमी आ रही है और इस बीच राज्य के 24 जिलों में कोरोना का एक भी मामला नहीं है और इनमें से अलीगढ़, अमेठी, अमरोहा, अयोध्या, बागपत, बलिया, बिजनौर, चित्रकूट, देवरिया, फतेहपुर, गाजीपुर, गोंडा, हमीरपुर, हरदोई, हाथरस, ललितपुर, महोबा, मुजफ्फरनगर तमाम ऐसे जिले हैं जो कोरोना से बचे हुए हैं और वहीं वहाँ पर एक भी केस नहीं। और इसके अलावा आपको बता दें कि राज्य में टीकाकरण का अभियान तेजी से चलाया जा रहा है और वहीं यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने शुक्रवार को जानकारी देते हुए बताया कि अब तक राज्य में छः करोड़ छत्तीस लाख अट्ठासी हजार से ज़्यादा लोगों को वैक्सीन की कम से कम एक डोज दी जा चुकी है। और वहीं यूपी के स्वास्थ्य विभाग से मिली जानकारी के मुताबिक राज्य में औसतन हर दिन ढाई लाख टेस्ट हो रहे और वहीं पॉजिटिव दर शून्य दशमलव शून्य एक बनी हुई है और रिकवरी दर अट्ठानवे दशमलव सात फीसदी है और राज्य में कुल एक्टिव कोरोना केस की संख्या सिर्फ दो सौ उनचालीस है। और वहीं उत्तर प्रदेश के खास बुलेटिन में इतना ही। ऐसी ही तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए Aaryaa News.